स्वागत करते हैं bageshwar dham के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी का।
जय श्री राम, जय श्री जय श्री जय श्री राम।
सबसे पहले तो आप क्या बुलाना पसंद करते हैं अपने आप को? महाराज बोले?
जब कोई हमको बाबा कहता है तो अंदर से बड़ा हर्ट होता है।
हाँ, अरे क्यों?
हम कोई बाबा नहीं, ना हमने कोई आ, संन्यास लिया है, ना भगवान की कृपा से हम दाढ़ी भी इसीलिए नहीं रखते हैं कोई हमें बाबा ना नहीं है।
अच्छा, आप बाबा नहीं है?
कोई हमें महाराज जी कह सकता, आप हमें आचार्य जी कह सकते हैं, आप हमें शास्त्री जी कह सकते हैं, ये हमें बहुत प्रिय है।
मार हाँ, अच्छा,
बाबा कहता है कोई तो बाहर से हम नहीं बोल पाते, पर अंदर से लगता है यार भाई कम से कम हमारी दाढ़ी मूछ तो देख,
हाँ। <laughs> तो ठीक है, फिर आप शास्त्री जी कहेंगे, पंडित धीरे।
चलेगा दौड़ेगा।
हाँ। <laughs> ये बताइए, तो ये फिर बाबा कहने का ये कैसे चलन शुरू हुआ फिर?
आप लोगों की देन है,
अच्छा,
आप लोगों ने अपनी मीडिया में bageshwar बाबा bageshwar बाबा, बस हनुमान जी का नाम है।
जबकि बाबा bageshwar dham वो धाम है, हाँ, हम्म।
I am not Bageshwar, हम तो धीरेन्द्र कृष्ण हैं, लेकिन वो आप लोगों की देन है, उस देन को स्वीकार कर रहे हैं।
सबसे पहला सवाल, आपने अब जब खुद ही कहा कि आपने संन्यास नहीं लिया है और आप बाबा नहीं हैं, तो लोग जो आपको भगवान मान के आपके पास आते हैं उनको आप कैसे देखते हैं?
ये पहली बात तो ये बहुत बड़ी भूल है। हम सबको विनम्र हाथ जोड़कर प्रार्थना यही करते हैं कि हम कोई ईश्वर नहीं है, ना हम कोई महापुरुष हैं, हम अपने एक गुरु के साधारण से सेवक हैं और सनातन के एक सिपाही हैं। और हमें जो हनुमान जी की प्रेरणा और गुरु प्रेरणा से जो काम सौंपा गया कि हमें एन can प्रकारेण अपने सनातन के बच्चों को और बहनों को और अपने सनातन को बचाना है और इसकी रक्षा करके हमें पुनः भारत में सनातन संस्कृति का झंडा लहराना है, बस हम उसके सिपाही।
ये ये बोध आपको कब हुआ?
आ, आ, हमारे परंपरा में ये है, तीन पीढ़ियां गुजर गई।
अच्छा, हम्म
हमारे दादा गुरुजी ने 40 वर्ष तक सेवा की बागेश्वर हनुमान जी की, और दादा गुरुजी के भी दादाजी ने की। वो मंदिर हमारी पीढ़ियों दर पीढ़ियों सेवा कर रहा है। आचार्य पुजारी पद पर एक ना एक वहाँ प्रतिष्ठित रहते हैं। हमारी दादी दादाजी के माताजी भी बागेश्वर महादेव की उपासक थी।
हम्म
और तीसरी पीढ़ी में हम हैं वहाँ सेवा में। तो बचपन काल में ही अभाव का जीवन, तो कभी एक बार दादाजी, हमारे दादाजी महापुरुष थे, भगवत प्राप्त, हनुमान जी का साक्षात्कार था। लोग उनके पास उस जमाने में बड़े बड़े I S I P S officers, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लेकर, एम्बेसडर गाड़ी हमें आज भी याद है, तो जाते थे। <clears throat> तो हम भी अपने गुरुदेव के पास में कुछ अपेक्षाएं लेकर के गए थे कि आ, जीवन बड़ा विचित्र है, आप सबका भला कर रहे हैं और हम पर भी कृपा करो। उन्होंने कहा रात को आओ।
ये कब आप, आपकी उम्र कितनी थी?
तो नौ दस साल।
नौ दस साल।
हाँ, जीवन बड़ा अद्भुत विचित्र था, उन स्थितियों का बयां करना असंभव है, हमें लगता है जीने से।
हाँ।
तो रात को हम गए, बस प्रणाम किया और घटना घटनी थी सो घट गई। उस रात में हमारी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत हुई। उन्होंने स्नान करवाया, हनुमान चा कुछ प्रयोग करवाए, विधि करवाई। उन विधि को करने के बाद वो बागेश्वर महादेव के मंदिर के पास यहाँ हमारी बाहें पकड़ कर ले गए। और हमारे महापुरुष, गुरु तो गुरु, बहुत सात आठ फीट के थे हमारे दादाजी, और अद्भुत महापुरुष, सिद्ध पुरुष। और बस उसी रात को एक घटना घटती है और वो जाकर के होता है कुछ ऐसी घटना जो टीवी का विषय नहीं है, एक लाइट जैसी होती है, एक लाइट जैसा प्रकाश होता है और हम भयभीत तो हो ही जाते हैं, बच्चे हैं तो बहुत अति भयभीत हो गए। लेकिन उन्होंने हमारी पीठ थपथपाते हुए कहा, कह दो तुम हमारे हो हम तुम्हारे। और बस हमने कह दिया तुम हमारे और हम तुम्हारे, और काम हो गए। बस उस दिन पे
तो वो तब तक आप जैसे आम बच्चे थे वैसे ही <laughs> तो वो खेलना कूदना स्कूल जाना वो सब था।
अभी भी आम है, कोई खास नहीं। हम अभी भी मंचों पर खेल लेते हैं, आप लोगों के साथ खेल लेते हैं। बचपना गया नहीं, और जिंदगी में बचपना जाना भी नहीं चाहिए, ये भी तो एक खेल ही है, खेल है।
हाँ। लेकिन वो अब, अब पीछे कुछ ऐसे प्रकरण हुए ना कि अब, अब वो जो जो आप स्वच्छंद दिखते थे ना दो साल पहले, हम हमारे ही प्रोग्राम में एक बार <laughs> आए थे आप आधी हकीकत आधा फसाना में, तो वो स्वच्छंदता अब क्या कम दिखती है या मेरी गलतफहमी है?
नहीं नहीं नहीं, कुछ सांसारिक वृत्तियों को दृष्टिकोण रखते हुए हमारे द्वारा कुछ ऐसा ना हो जाए जिससे बच्चे गलत कुछ सीख लें, तो बस उस मर्यादा का पालन कर रहे हैं।
अच्छा,
बाकी हम अपनी मनमौजी में न कल पीछे थे न आज हैं। जब भी मन कर लेता है बैट बॉल उठाकर फिर मनमौजी कर लेते हैं। आज
तो आ, ये जो आ, बचपन में जैसा आपने बताया नौ साल की उम्र थी, उसके बाद फिर धाम में आपने बैठना शुरू किया?
उसके बाद पहले तो कर्मकांड, रोज जाना बागेश्वर, वही सेवा पूजा करना जो परंपरा थी वो परंपरा का निर्वहन करना। फिर आ, 2012 के बाद हम परमानेंट वहाँ धाम पर रुके, वहाँ झोपड़ी बनाई, सेवा की।
अच्छा,
फिर शनिवार वो वही चीज़ें जो दादा गुरुजी करते थे, तो गांव के लोग आते थे, किसी का पेट दर्द कर रहा, किसी का, किसी की भैंस गुम गई, किसी की बकरी गुम गई। तो अब गांव का काम है तो आसपास के लोग आते, महाराज जी हमारी भैंस बता दो, हाँ भाई तुम्हारी यहाँ से इतनी दूरी पर है।
वो कैसे पता चलता था आपको?
ये ये गुरु कृपा, यही हमारे परिवार पर जो कि <clears throat> दादा गुरुजी के जो दादाजी थे श्री सन्यासी बाबा, जिनका हम जयकारा लगाते हैं, उन्होंने सवा करोड़ हनुमान चालीसा का पाठ करके हनुमान जी को प्रकट किया था। हनुमान जी ने प्रकट होके कहा था साक्षात्कार करवा के करके कि जाओ इस धाम पर अब जो भी आएगा वो झोली भरकर लेकर जाएगा और तुम्हारे वंश में एक न एक यहाँ सेवा करेगा।
हम्म।
तो वो प्राप्ति हुई सन्यासी बाबा को। उन्होंने दी दादा गुरु जी को। दादा गुरु जी ने फिर एक हमारे चाचा जी थे, कुछ दिन वो भी बैठे, अकस्मात उनका शरीर शांत हो गया किसी कारणों से। फिर आ, उसके बाद में फिर दादा गुरु जी ने हमें पकड़ा कि अब तुम सेवा करो। तो ये हमारी कोई नई चीज़ नहीं है, हमारी ये परंपरा में है। लोगों की विचार बताना, लोगों को समाधान देना, ये हमारे वंश में है।
तो ये कोई जादू नहीं है।
कोई सीखी या कोई जादू, ये हमारे वंश की एक परंपरा है। ये अनेक भारत में अनेक जगह है, जैसे उड़ीसा में कोणार्क सूर्य मंदिर के पास एक तामपत्र है, वहाँ हमने लोगों से सुना, हमारे दादाजी ने भी बताया, वहाँ तामपत्र पर लिख कर आता है। वहाँ के आचार्य उस पर लोग अपने प्रश्न रखते हैं और वो तामपत्र पर उकर करके आ जाता है। ये जो हमारे पास परंपरा, ये भी आज की नहीं, महर्षि वाल्मीकि के समय की है। महर्षि वाल्मीकि ने पर्चे पर लिख कर रख दिया था कि आतताई रावण के वध करने के लिए अयोध्या की नगरी में दशरथ नंदन भगवान श्री राम होंगे, केवट का कल्याण करेंगे, सबरी के घर जाएंगे, लंका पार करेंगे, राम सेतु बनाएंगे और रावण का वध करेंगे। जो जो उन्होंने पर्चे पर लिखा वो यथार्थ हुआ। वैसे ही उसी परंपरा का ये दरबार है, जो पर्चे पर लिख जाता वो गुरु कृपा से यथार्थ हो जाता।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूं कि अब नौ दस नौ दस साल का बच्चा है, ग्यारह साल का बच्चा है और वो ये सब बातें कर रहा है। अच्छा, स्कूल भी जाते रहे उसके साथ साथ आप?
हाँ, बहुत उपद्रवी रहे।
तो तो <laughs> तो स्कूल स्कूल में फिर बच्चे पूछते होंगे यही सब की?
बच्चे याद थे साथ में सहपाठी, बताओ कौन सा सब्जेक्ट हो रहा है गड़बड़, <laughs> चर्चा कर लेते, वही तुम्हारे अभी पचपन परसेंट ही बन रही है, थोड़ा और मेहनत करो साठ परसेंट।
हाँ हाँ हाँ, पहले बता देते थे आप।
हाँ, और कई बार ऐसी नौबत आती थी कि आ, हमारे <laughs> शिक्षक हमसे कहते थे आप स्कूल मत आया करो, हम क्योंकि सभी क्लासें इकट्ठी कर लेते थे।
क्यों? अच्छा,
अगर हम नौवीं क्लास में बैठे हैं तो क्या ग्यारहवीं, क्या बारहवीं, क्या दसवीं, सब इकट्ठे।
हाँ,
हाँ भाई देखो महाराज, हाथ हस्तरेखा क्या बता रही, ऐसे चलता रहता। वही शिक्षक कहते थे, वो प्रिंसिपल या प्रोफेसर, प्रिंसिपल होते थे, आप, आप आया मत करो। हम कहते थे सर जी हमारा नाम कट जाएगा।
हम्म,
बोले तुम्हारा नहीं कट सकता है, अगर पढ़ लिए होते तो यहाँ ना बैठे होते। <laughs> लेकिन ठीक है, गुरु कृपा थी।
तो क्वेश्चन पेपर पता चल जाता था आपको?
नहीं नहीं, हमने अपने लिए कभी निजी जीवन के लिए अपनी साधनाओं का और बालाजी की कृपा का, सिद्धि का प्रयोग नहीं किया आज तक नहीं।
हम्म,
और कभी आ, किसी के बिना आ, भाव रखे उसके बारे में जानने की कोशिश नहीं की। आपके बारे में हम सिद्धि है तो दुरुपयोग नहीं कर सकते, सिद्धि है, कृपा है तो हम दुरुपयोग नहीं कर सकते। आप भाव रखेंगे तो फिर हमारी मजबूरी है कि जो हमें कृपा है हमें अपने कर्तव्य का पालन करना है। जैसे आपसे कोई क्वेश्चन करे या आपको कोई खबर दे तो आपकी ईमानदारी और कर्तव्य है कि आपको ईमानदारी के साथ, तथ्य के साथ, फैक्ट के साथ उस खबर को दिखाना पड़ेगा, वरना आप चापलूस कहलाएंगे। वैसे ही हमारे पास कोई प्रश्न रखता है तो अगर उत्तर आ रहा तो हम बोलेंगे यस, नहीं आएगा तो नो बोलेंगे। तो मजबूरी है, पर हम पहले से कि हमें इस बारे आदमी के बारे में जान के रखना है, तो ये ये हमारे प्रोटोकॉल में नहीं और हमारी सिद्धि के प्रोटोकॉल में।
कोई आपके पास ऐसा सवाल लेके आता है जो आपको, जो जिसके लिए आपने मना कर दिया हो कि नहीं ये नहीं बताना चाहिए, ये समाज के लिए ठीक नहीं?
हाँ, बहुत बार आया, चार से पांच बार। आ, गड़े हुए धन के बारे में।
अच्छा,
हमारे बगल पन्ना, हमारे बगल में एक डिस्ट्रिक्ट है पन्ना, पन्ना में हीरा पाए जाते हैं, तो वहाँ के शुरुआत में तो हमने भी दो चार <laughs> खेल किए।
हाँ, हीरा पाया जाता है।
जब फिर बाद में गुरुजी ने मना किया कि उचित नहीं है, लोगों को मिल गया, लाइन लगने लगी लंबी, लोग खदानों पर ले जाने लगे, फिर तो आफत होने लगी, कहीं माता जी का सपोर्ट, कहीं मामा जी का सपोर्ट, और उस वक्त तो उतनी व्यवस्थाएं भी हमारी ठीक ठाक नहीं थी, तो कई लोगों को मिल गया, वो प्रचार हो गया, तो फिर हमने हीरा मिल जाता है।
क्या आप बता देते हो हीरा कहाँ है? हाँ, आप, आप, आपने खुद भी ढूंढा अपने लिए?
तो मतलब छोटे छोटे एक बार हम खुद गए थे <laughs> वहाँ से, छोटे छोटे, लेकिन ठीक है, छोटे छोटे सम्मान किया था उस भूमि ने हमारा, तो वहाँ से छोटे छोटे पंद्रह हज़ार का एक बिका था, एक सत्ताईस हज़ार रुपये का बिका था।
अच्छा, हाँ, हम्म, हाँ, फिर क्या? <laughs>
लेकिन फिर गुरुजी ने आ, गुरुजी ने मना कर दिया था, हम अपनी साधना का प्रयोग अपने लिए नहीं कर सकते, निजी जीवन के लिए नहीं कर सकते। तो वो फिर पूरी पूरा जो धन था लगभग बावन तिरपन हज़ार रुपया, वो हमने उसको आ, बेटी के विवाह में लगाया था।
अच्छा, तो डर लगता था गुरुजी से?
आज भी माँ बाप से आ, कई बार पिताजी को देखकर हमें भी लगने लगता है कि सिद्ध पुरुषों के भी बाप होते हैं, डरना चाहिए। प्रत्येक बच्चे को अपने माता पिता और गुरु से तो डरना चाहिए। अच्छा है, भय अगर नहीं होगा और स्वतंत्र होगा तो गलतियां ज़्यादा होंगी। भय रहेगा और स्वतंत्रता नहीं रहेगी तो गलतियां कम होगी और व्यक्ति सुपरस्टार होगा।
आप, आपके भाई बहन वो नहीं देखते थे कि अरे ये आप अलग राह पे हो, वो अलग राह पे हैं?
नहीं, वो भी हमारे साथ हैं।
अच्छा, हम्म, हम्म,
छोटी हमसे बहन है, बहन से छोटा भाई है, और वो आ, सभी हमारे सपोर्ट करते हैं, पूरा परिवार हमारा।
नहीं तो जब बचपन में,
तो एक हमारे जीवन में एक नई ये बात ये रही कि हमें अपने माइंड के साथ साथ ब्रह्मांड का बहुत सपोर्ट मिला, सबका, सबने बहुत स्नेह लुटाया।
हम्म, अच्छा,
माँ पिताजी का भी वो बात अलग है, गांव के लोगों का, मास्टर का, शिक्षक का। हम बचपन से ही हमें एक चीज़ रही, मना नहीं रहा कोई भी चीज़। वो सब लोग सा स्नेह, मतलब इसका हम किसी को धन्यवाद चुका नहीं सकते।
परिवार का, ताऊ का, चाचा जी का, सब लोगों ने हमारा, हाँ भाई बढ़ो, बहुत अच्छा है, जितना उनसे बना हमारा सब।
फिर ये आपने कहा कि संन्यास नहीं लिया है, तो जो बचपन में जो शौक होते हैं वो आपको भी रहे होंगे कि भाई ये चीज़ लेनी है, वो चीज़ लेनी है।
इंसान है,
हम्म।
अभाव में जीवन रहा तो बस हमारे सपने तो बहुत छोटे ही रहे। एक छोटा सा मकान माँ के लिए बन जाए, माँ को चलने में दिक्कत होती है, एक छोटी, आज भी माँ बिना गाड़ी के चलती है, कई बार माँ को गाड़ी हो जाए और घर पे भोजन की व्यवस्था ठीक ठाक हो जाए, बस यही सपने रहे हमारे। इन्हीं में जब हमारे जीवन में कुछ बालाजी की खूब कृपा हुई, हमने कथाएं कर, देखो हम एक स्पष्ट आपको मत बता देते हैं पूरी टीवी के माध्यम से, ये सदियों तक रहेगा आपके साथ। धाम के आने वाली दान पात्र की डोनेशन को आप निजी जीवन में खर्च नहीं कर सकते, ये प्रोटोकॉल है साधना का, शक्ति का।
अच्छा। हम्म।
तो अब हमें निजी जीवन का खर्च चलाना है तो हम बहुत स्पष्ट मत से बता रहे हैं। हमारे माँ बाबूजी हैं, हमें भी वस्त्र लेना, कभी-कभी मन होता है कभी वृंदावन जाना, कभी काशी जाना, कभी माँ बाबू को भी, पिताजी को भी तीर्थ ले जाना, उसके लिए हम कथाएं करते हैं। हमें जो दक्षिणा मिलती है उससे हम अपने परिवार का और खुद का, स्वयं का भी भरण पोषण करते हैं। आचार्य
और लोग जो, लोग तो अब देखते हैं कि आप महंगी महंगी गाड़ियों में घूम रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं।
अपनी खुद की नहीं होती, आप वो आरटीआई लगा लीजिए।
<laughs>
लोग आते हैं, आप आए, आपने ये कुर्सी बैठा दी, अब जो देखने वाले हैं वो यही समझेंगे बाबा जी देखो क्या वीआईपी कुर्सी पर है। आते हैं श्रद्धा से, गुरुजी इस पर बैठो, तो अब किसी की श्रद्धा को कौन मात दे।
आपको निजी इच्छा नहीं हुई कभी इन चीजों की?
नहीं नहीं, ऐसा भी नहीं है।
हम्म।
हाँ, ऐसा भी नहीं, ऐसा भी नहीं है कि निजी इच्छा नहीं हुई।
हम्म।
आ जाए तो कौन छोड़े साहब। अगर आप भी एक आध गाड़ी अगर रखो अभी बाहर, तो आप ट्रांसफर की तैयारी करो। <laughs> नाम आम, नाम आम आपको चाहिए हो तो हम बता देंगे।
हाँ। तो या, यानी कि और अच्छा वस्त्र वगैरह भी अब आप तो ये खड़ाऊ पहनते हैं।
ना, वस्त्र हमारे सादा रहे, कोई कोई कभी कभी विचित्र वस्त्र ले आता पहन लेते हैं, वस्त्रों का हमारा कोई शौक, जो मिल गया वही।
हम्म।
कभी कई बार तो हम कंबल पहन लेते हैं, वस्त्रों का कोई शौक नहीं, जो जिसने दे दिया।
अच्छा। और ये जो जीन्स टी शर्ट वगैरह ये क्यों?
अरे साहब छोड़ो, ये ये पाश्चात्य संस्कृति की ओर ले जाता है।
हाँ हाँ।
हमें सनातनीय संस्कृति का प्रचार करना है और हमारा सपना भी है। और हमारी आ, हमें लगता है कि आप जीन्स पैंट टी शर्ट में एक लाख लोगों को खड़ा कर दीजिए, एक धोती कुर्ता में खड़ा कर दीजिए, तुम्हारे एक लाख की जीन्स को कोई नहीं देखेगा, चालीस रुपया की धोती पर सबकी नजर रहेगी।
आजकल तो अच्छा एक ये मुद्दा भी चल रहा है कि कुछ मंदिरों में कहा जा रहा है कि नहीं आप वस्त्र जो हैं इस तरह के ना पहन के आइए।
भारतीय वेशभूषा होनी चाहिए मंदिरों में, ये तो होना ही चाहिए भाई।
हम्म।
आप स्कूल की शिक्षा के लिए ड्रेस कोड लागू, ड्रेस कोड लागू है। स्कूल में आपको जाना है तो ड्रेस पहनना अनिवार्य है। आपके स्टूडियो में आने के लिए प्रोटोकॉल लागू है कि आपको कैमरा के सामने माइक लगाना पड़ेगा और फिर उसके बाद आपको बैठना पड़ेगा। तो मंदिरों में परमात्मा के सामने स्वच्छ पवित्र वस्त्र, जो हमारी भारतीय संस्कृति जिन वस्त्रों की सुरक्षा और रक्षा के लिए हमारे पूर्वजों ने अपने प्राण तक त्याग दिए, उनको पहनने में शर्म कैसी?
नहीं अगर शर्म ना होगा, लेकिन पैंट शर्ट में कोई जा रहा है तो
जा रहा तो बुराई नहीं, कोशिश करनी चाहिए।
हम्म क्योंकि कुछ कथावाचक ही और वो सब भी वो कहने लगे कि इससे तो लोग भगवान से दूर हो जाएंगे अगर इतने सारे नियम कायदे लग जाएंगे भगवान के घर में जाने।
सब जगह नहीं है, पर कोई कोई मंदिर का ऐसे प्रोटोकॉल्स होते हैं, नियम होते हैं।
हम्म
भाई अगर आपको वहाँ साधना करनी, अगर आपको अनुष्ठान करना है तो आपको पहन के जाना, बाकी तो ठीक है। कोशिश कीजिए, कोशिश नहीं हो पाती है तो बात अलग है, मजबूरी का नाम ठीक ही है।
हम्म ये बताइए, आपने कहा ये पैसा अपने लिए नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए, लेकिन अब हम सुन रहे हैं कि कुछ लोग फ़ोन कर रहे हैं आपके नाम पे आपसे बात करा देंगे, ग्यारह सौ रुपये दीजिए आपसे बात करा देंगे, ये सब चल रहा है, वो पैसा कहाँ जाता है फिर?
ये दुर्भाग्य है हमारे जीवन का कि हमारे नाम से बहुत ज़्यादा फ्रॉडगिरी की जाती है, बहुत बड़ा।
ये फ्रॉड है, आपकी तरफ से कोई फ़ोन नहीं जाता।
हमारे धाम से तो कोई फ़ोन जाता नहीं, हम लोग उठा ही नहीं पाते हैं, जाना तो दूर की बात है।
हम्म
और धाम की प्रत्येक व्यवस्था, धाम पर अन्नपूर्णा निःशुल्क है, दरबार निःशुल्क है, हमसे मिलना निःशुल्क है, कथाओं में बैठना निःशुल्क है। लेकिन हमको वर्तमान में सबसे ज़्यादा अगर आघात आघात पहुंच रहा है हृदय को, तो इसी बात से कि हमारे साथ फ़ोटो खिंचवा कर और अपने आप को सेवादार बता करके बहुत से पकड़े गए, जेल भिजवाए गए। लगभग लगभग 20 से 25 लोगों पर एफआईआर की लिस्ट है हमारे वहाँ जिन्होंने फ्रॉडगिरी की। लेकिन वो चीज़ें बहुत व्यापक स्तर पर, बहुत छोटे छोटे तरीके से, भोले भाले लोग जिनकी भावनाएं बहुत दृढ़ हैं बागेश्वर हनुमान जी के प्रति, वो अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए और आ, बात करने के चक्कर में उनकी आत्मा है ना, उन्हें लगने लगता कि गुरुजी तो हम बात तो सहजवश सबसे करते हैं, इसीलिए करते हैं और 18 घंटे इसीलिए मेहनत करते हैं कि कोई हमारे यहाँ से निराश ना जाए और ईश्वर करे ये हमारे अंदर सद्बुद्धि बनी रहे। लेकिन आ, ये हमारे लिए बहुत आघात का विषय है कि हमारे नाम से कोई धंधा करे, क्योंकि धर्म धंधा नहीं है। हमारे यहाँ तो लुटाना हमने सीखा है, जो आए सो लुटा,
ये आपने अच्छी बात कही कि धर्म धंधा नहीं है, ये ये भी जाना चाहिए लोगों में। लेकिन जैसे आप आप अपनी प्रवचन में भी कहते हैं कि हनुमान जी जो हैं उनसे बड़ा मैनेजमेंट गुरु कोई नहीं,
कोई नहीं।
हमें तो आप भी अच्छे मैनेजमेंट गुरु लगते हैं, मार्केटिंग गुरु तो लगते ही हैं, आपकी मार्केटिंग बहुत बढ़िया हुई है।
वाह वाह
<laughs>
ये सब हमारे जीवन, ये भी एक अकस्मात हो गया, हमें भी खबर नहीं, यहाँ तक कैसे हो गया हमें भी खबर नहीं, हमने भी ऐसी कोई हमारी कल्पना या विचार भी नहीं था, हमारा ये विचार था।
कैसे हो गया, मतलब कैसे? हम्म, क्योंकि तीन पीढ़ी से चल रहा है।
हाँ,
अब ये टीवी वजह हो सकती है।
मीडिया का बहुत कृपा है, सत्य को दिखाने की सामर्थ्यता मीडिया ने दिखाई, उसका परिणाम एक ये है। दूसरा, धर्म जगत में प्रत्युत्तर धर्म विरोधियों को आज तक मिले नहीं, तो दूसरा कारण ये है। तीसरा, ज़्यादातर कई बार इस रास्ते पे आने के बाद में फिर एक लाइन पे पहुंचने के बाद में व्यक्ति डर जाता है और वो फिर जो हमारी रक्षा की बात करके फिर अपनी रक्षा के लिए भयभीत हो जाता है। हमारा सिद्धांत तो ठीक उल्टा है। चौथी बात, हमको एक ऑफिसर ने पूछा कि बहुत बड़े यहीं के, कि आप भारत में करना क्या चाह रहे हैं? कल बरसात हो रही थी तो लोग छाता लगाकर कथा सुन रहे थे और वो भगा रहे थे, वो भाग नहीं रहे थे। एक ऑफिसर बहुत बड़े लेवल का आता है, वो हमको अकेले में पूछता है कान में कि आप गुरुजी इतना बताओ कि भारत में आप करना क्या चाह रहे हैं? हमने कहा हम भारत में धर्म विरोधियों की दुकान बंद करवाना चाह रहे हैं। हम भारत में <clears throat> जो सनातन विरोधी हैं, जिन्होंने रामचरित मानस को फाड़ा है, जिन्होंने राम की यात्रा पर पत्थर फेंके हैं, जिन्होंने पालघर के संतों को बर्बरता के साथ मारा है, जिन्होंने साक्षी बहन का कांड किया है, जो हमारी बहनों को सॉफ्ट टारगेट बना रहे हैं, उनकी ठटरी और गठरी दोनों बांधना चाह रहे हैं। और हम भारत के युवाओं को जगा कर रहेंगे, जगा कर मानेंगे, चाहे उसके लिए हमें अपने प्राणों का बलिदान देना पड़े। हमारा और कोई सपना नहीं, ना हमें कोई बहुत बड़ा धर्म गुरु बनना है, ना हमें कोई आचार्य बनना है, ना हमें कोई बहुत बड़ा आध्यात्मिक लीडर बनना है। हमको तो सिर्फ और सिर्फ एक सनातन का सिपाही बनना है। और कोई हमको जब तक मिटाने की कोशिश करेगा तब तक हम घर घर धीरेन्द्र कृष्ण करवा देंगे।
तो नहीं, वो ये भी कहते हैं ना कि ये इससे पहले तो आप कथा की बात करते थे और पर्ची की बात करते थे।
पहले भी यही करते थे, बस आप लोगों ने रिकॉर्ड नहीं किया।
जब वो विवाद आए, जब लोगों ने विरोध किया महाराष्ट्र में उधर, तब आपने ट्रैक बदल लिया और हिंदू
जब उनको समझ में आने लगा कि ये आदमी अब और ज़्यादा खतरा हो रहा है, तब फिर वो सामने आए।
हम्म,
इसलिए उनको जब बोल्ड आउट किया तब आप लोगों की नज़र गई कि बाबा कुछ है।
आप जब कहते हैं हिंदू राष्ट्र, आप कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, तो बाकी धर्मों के लोगों को
हिंदू राष्ट्र तो है और हमें कागजों पर नहीं चाहिए, कागजों पर तो कल घोषित हो जाए। हमें भारत के 125 करोड़ हिंदुओं के दिलों में हिंदू राष्ट्र चाहिए।
और आप कहोगे how get possible, ये कैसे पॉसिबल है? हम यात्राएं करके, कथाएं करके, जगाकर, संकल्प दिलाकर और अपने आप को खफा कर मना करके ही माने। एक दिन आप भी इसी कुर्सी पर बैठे बैठे कहेंगे।
ये बताइए, ये तो और बाकी के जो 25-30 करोड़ हैं दूसरे धर्मों के,
नहीं, उनको भी स्वागत है, हम उनके विरोध में थोड़ी हैं, हम उनके विरोध में नहीं।
आप उनके विरोध में नहीं है? आप मुसलमानों के विरोध में नहीं है?
हिंदू राष्ट्र का मतलब बार बार हिंदू मुसलमान लड़ाना बंद कर हो जाएगा।
हम्म हम्म
हिंदू राष्ट्र का मतलब सामाजिक समरसता, हिंदू राष्ट्र का मतलब सनातन एकता, हिंदू राष्ट्र का मतलब राम राज्य की, राम राज्य की स्थापना, जिसमें धोबी को स्थान भी, जो भगवान राम का विरोध कर रहा था एक विशेष जाति से, धोबी जाति से, वो भगवान का विरोध कर रहा था, फिर भी भगवान राम ने कुछ नहीं कहा, उसको जगह दी। तो हिंदू राष्ट्र का मतलब सामाजिक समरसता, सौहार्दता, एकता। हिंदू राष्ट्र का मतलब दिलों में अपने राम के प्रति सम्मान जगे और राम की यात्रा पर पत्थर फेंकने वालों को गठरी और ठटरी दोनों बंधे, रामचरितमानस जलाने वालों की गठरी और ठटरी दोनों बड़े सख्त कानून होवे और रामचरितमानस राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित होवे। ये हिंदू। अब इससे हमें तो नहीं लगता कि इससे दूसरे मजहब के लोगों को, और सच बताएं, पता नहीं आपकी टीवी पर ऐसे जवाब क्यों आते होंगे, हमारे साथ तो मुसलमान भाई हैं, वो हमारे सपोर्ट बस अभी भी हैं और हमारा सपोर्ट कर रहे हैं मुसलमान भाई।
आपके बचपन में भी दोस्त थे मुसलमान? हम्म
एक टीकमगढ़ के भाई का इतना वीडियो चला है, वो उसने वीडियो टीवी पर बोला I support. Katni के यूथ मुसलमान संघ कमेटी होती कोई उनकी, उन्होंने सपोर्ट में एसपी को वो जो भी होता है उन्होंने ज्ञापन दिया कि ठीक कह रहे हैं गुरुजी, आखिर हम लोग कब तक लड़ेंगे, राष्ट्र के उत्थान की बात कब सोचेंगे? इस देश में केवल हिंदू मुसलमान मुद्दा है आपकी टीवी पर। आपकी टीवी पर कब तक ये बेरोजगारी का मुद्दा दिन रात नहीं चलेगा? पानी के संकट बुंदेलखंड में है, ये कब तक नहीं आप लोग उठाओगे? हमारे युवा भटक रहे हैं, अटक रहे हैं, इन युवाओं को रोजगार की स्थितियां की न्यूजें कब तक चलेंगी? केवल हिंदू मुसलमान। इसलिए एक काम करो, हिंदू राष्ट्र बनाओ, अब फिर बात करो बेरोजगारी मिटाने की।
तो आपकी आप आपकी इतनी आपकी इतनी सभाएं होती हैं, आप बेरोजगारी की बात कीजिए, आप पानी की बात कीजिए।
हम नेता नहीं हैं,
हम्म नहीं, हाँ,
हम हम मीडिया नहीं है, हम सरकार नहीं है, हम तंत्र नहीं, हम तो प्रजा है, सो ले भैया बैठे दो। I am not politician. फिर कल के दिन आप ब्रेकिंग न्यूज चलाओगे, बाबा <laughs> जो है राजनीतिक की बातें करने लगे। हम तो केवल बात यथार्थ बता रहे हैं, क्योंकि देखो बुरा मत माना, आप हमारे अपने हैं, तो ये टीवी भी हमारे सब चैनल्स, जितने भी चैनल्स हैं सबको साधुवाद। लेकिन आ, इस राष्ट्र में ये भी एक मुद्दा है। बुंदेलखंड में पानी की दिक्कत, बुंदेलखंड में उपचार नहीं है हमारे बुंदेलखंड में।
हॉस्पिटल्स ठीक नहीं है हमारे बुंदेलखंड में, हॉस्पिटलों की दिक्कत है। हमारे यहाँ पर कोई भी अगर एक्सीडेंटल हो जाए तो ट्रॉमा सेंटर नहीं है, 300 किलोमीटर दूर हमें झांसी और ग्वालियर जाना पड़ता। इस पर दृष्टि कब जाएगी, कब जाएगी?
इतने सारे नेता आते हैं आपके पास, हर पार्टी के आते हैं, उनको बोलिए।
हम किसी को बोलते नहीं, नेता हम नहीं बोलते,
वो आ, अच्छा, वो आपके पास इसलिए नहीं आ रहा कि आपके पास लोग आते हैं तो उनको समर्थन आपके जरिए मिल जाएगा कुछ।
वो उनका ध्येय है, हमारा ध्येय, हम किसी से अपेक्षा नहीं रखें। हम तो अपने हनुमान जी के अलावा और इन लोगों से अपेक्षा रख लेंगे, उनसे कोई अपेक्षा
अब हमारे संविधान में तो लोगों का प्रतिनिधित्व चुनाव के जरिए होता है, वही एक बैलेट है तरीका जिससे समर्थन हासिल करने का। तो आपके मन में यह ख्याल नहीं आता कि चुनाव लड़ा जाए, लड़वाया जाए?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। करोड़ों का अध्यात्म 10 रुपया में बेच देंगे।
हम्म
आप, आप क्या बात करते हो? हमारा अध्यात्म करोड़ों का है साहब, 10 रुपए में आप, मैं जो भी पुराने नोट में, टैप से चिपके हुए नोट में आप बेचना चाहें, नो,
पर जो जो नेता अपना काम कर रहे हैं वो भी तो से हम्म
करना चाहिए, साधुवाद है। राजपीठ और व्यासपीठ दोनों प्राचीन पीठ है और धर्म से राजनीति चलती है, राजनीति से धर्म नहीं चलता है। धर्म की आचार संहिता के नीचे राजपीठ है और जो राजसत्ता पर अधिष्ठात्र है बैठा हुआ व्यक्ति धर्म सत्ता के साथ मिलकर के चलता है, वही राजसत्ता श्रेष्ठ, श्रेयस्कर और बहुत अच्छी मानी जाती है।
सब फिर चलते हैं आपके बचपन की तरफ थोड़ा सा।
कहो तो चाय पी लें हम, आपको दिक्कत ना हो।
अरे अरे बिल्कुल।
तो हमारा क्या है, इंजन उसी से गर्म होता है।
अच्छा अच्छा, चाय का शौक कैसे हुआ?
इससे हमारी गुरुजी की याद जुड़ी है।
अच्छा,
हम्म, हम्म, हमारे गुरुजी खूब चाय, दादाजी, ग्रैंडफादर, गुरु तो गुरु होता है। और सच बताएं, हमारी ज़िंदगी में हमारा प्रारंभ भी गुरु है और हम तो अपनी मृत्यु भी गुरु के चरण में चाहते। तो हमारे गुरुजी, हम 10 भाई ताऊ चाचा के मिलाकर थे, चाय पीते थे तो सब में से जूठी चाय वो इसी नरेली में खोपड़ी में पीते थे, जूठी चाय वो हमको ही देते थे। उसी चाय का कमाल है कि हम नालायक से थोड़े लायक हो गए।
ये शैतानियां बचपन में आप करते थे?
खूब दबा के।
जैसे?
आ, यही थोड़ा मोड़ा, जैसे एक बार स्कूल की एक घटना है कि हमने आ, इंटरवल होता है, सरकारी स्कूल में पढ़े, आपके जैसे वीवीआईपी तो थे नहीं, हमें तो कॉन्वेंट मिला नहीं, हमें तो सरकारी स्कूल मिला वही, उसमें गए और पढ़ते थे। तो 1 बजे इंटरवल होता है सरकारी स्कूल में, तो घड़ी का 1 बजता है तो एक क्लास का मॉनिटर हुआ करता था, उससे कहा जाता था 1 बजे तो घंटा बजा दिया करो। तो एक लोहे का वो टंगा रहता था, उसमें लकड़ी का घंटा बजाते थे। तो एक दिन शैतानी सूझी तो अपन ने 11:30 बजे ही 1 बजे बजा दिया, घड़ी को घुमा दिया, घंटा बजा दिया।
पकड़े गए। खैर बच्चों को ये करना नहीं चाहिए, हाँ। ये हमसे सीख ना लें, गलती थी आज पछता रहे।
आप पछताते हैं कि आ, स्कूल करते पढ़ते ग्रेजुएट होते कुछ नौकरी करते?
बिल्कुल भी नहीं,
बचपन में सपने कैसे थे?
जो आज कर रहे हैं वही सपने थे।
अच्छा।
<laughs>
टीवी टीवी वाले संस्कार वाले आए आपके पास या आप गए संस्कार के पास?
हाँ नहीं, संस्कार वाले हम तो जाते नहीं, प्यासा कुआं के पास आता है। <laughs> हम नहीं गए, हम तो अपने धाम पर बैठे बैठे दरबार लगा रहे थे।
हम्म
तो संस्कार टीवी चैनल के सीईओ श्री मनोज त्यागी जी पहली बार धाम गए, तो किसी एक कपिल नाम का एक छतर वो खजुराहो का बालक था, उसके सपोर्ट के साथ।
हम्म हम्म
तो पहले से ही टीवी चैनल वाले आने लगे थे हमारी कथाएं देख करके, बोले बाबा का कंटेंट तो खतरनाक है, इसको कैच करो। तो हम तो समझ गए थे कि इनकी अटकी है, अपन तो होशियार आदमी, बुंदेलखंडी आदमी, सौ दंडी एक बुंदेलखंडी। <laughs> हम समझ गए। वो हमारे पास आए तो दरबार में एक छोटा हॉल था, सबको हम मिल रहे थे, पर्चे निकल रहे थे, बातें हो रही थी, सबका समाधान दे रहे थे, चल रहा था। उनको हमने बोला हाँ आइए त्यागी जी। तो परिचय तो एक, एक सज्जन ने करवा ही दिया था कि ये त्यागी जी हैं। तो हमने कहा ठीक है आप बैठो। जब हमने बाद में थोड़ा फ्री, हमने कहा आइए त्यागी जी। जी मैंने मांगो क्या, वो पूछो क्या चाहते हो। तो इनकी एक बात हमको भा गई, और चैनल पर भी हम जा सकते थे, वो बात हमारे दिल को टच कर गई। हमने कहा कहो, पहले हमारे मुंह से निकल गया, चाहो मांगो क्या चाहते हो और आ, क्या पूछना चाहते हो। इन्होंने कहा हम पूछने नहीं आए, हम आपको मांगने आए, हम आपको चाहते, बस।
हम्म
लेकिन ये भी बड़े वाले हैं, ये भी बड़े वाले हैं। पहली कथा इन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट कह दी हमको।
हम्म
अपन बुंदेलखंडी आदमी रुपया जेब में रहता नहीं, तो फ्री ऑफ कॉस्ट के चक्कर में कि चलो टीवी पे तो आएंगे, तो हमने कहा चला दो।
हम्म
शुभ टीवी चैनल पर नागपुर की कथा बहुत पहले हुई थी, एक उमरेड जगह है, उमरेड में कथा हुई थी।
हाँ।
तो उमरेड में नागपुर में हमारी पहली कथा शुभ टीवी चैनल पर फ्री चली थी।
हम्म
अब तो खैर खर्रा पर्चा लगने लगा, बिल आता है, ऐसी शुरुआत है।
हम्म तो अब आप कैसे ये आ, कमाई कैसे होती है?
नहीं, हम नहीं देते हैं, जो कथा करवाता है वो देता है, हमारा कोई मतलब ही नहीं।
वो देता है।
अपने राम जी को तो दक्षिणा मिलती है, बस दक्षिणा से काम है।
हम्म
बाकी टीवी का इससे लाखों लोगों को घर बैठे लाभ मिल जाता। डॉम, पंडाल, टेंट, एलईडी, भोजन, इसका खर्चा है। और सब लोग बहुत आते हैं, बाग, पागल ही पागल, वो आना भी चाहिए, दो मिनट सही सामने गुजारें तो जो हमें लगता है जो सामने रस है ना, वो टीवी पे रस नहीं। आप जो एनर्जी पा रहे हैं या हम आपसे पा रहे हैं, वो टीवी पर घर बैठे हुए लोग नहीं पा पा रहे।
तो भी करोड़ों का खर्च हो जाता है।
हो जाता है, ठीक है, लेकिन हमारे एक है, कई लोग कहते हैं कि आप बड़े लोगों को कथा क्यों देते हैं, हम तो आदिवासियों के बीच में भी करते हैं, धाम की तरफ से भी करते हैं, लेकिन इससे हमें एक फ़ायदा है कि ये जितने भी वी वी आई पी है ना, ये कम से कम खर्चा करते हैं ना, तो हमें इन सामान्य लोगों से मिलने का एक मौका मिल जाता है और जो हमारा काम है वो हो जाता है, क्योंकि ये बेचारे धाम पहुंच नहीं सकते और धाम जाते हैं तो भीड़, यहाँ कई लोग ऐसे बैठे हैं जो कई बार गए लेकिन मिल नहीं पाए, तो करें क्या, तो उन तक हम कैसे जाएं?
हम्म।
तो हमने एक रास्ता सोच लिया, कथा करेंगे, वीआईपी को 10 मिनट टाइम देंगे ताकि उसे लगे कि हम वीआईपी, तो बस 10 मिनट टाइम देंगे, हाँ भाई खुश रहो, कल्याण हो, बस उसे बढ़िया आशीर्वाद दिया, बढ़िया उसे समाधान दिया, गुरुदेव आज्ञा करो, कुछ नहीं बेटा सेवा करो। अब सेवा करेगा, धाम पे करेगा तो क्या करेगा, 2-4 लाख खर्चा करेगा, और धाम हमारा बड़ा, हम बहुत उल्टे आदमी, आश्रम बढ़ाने का नहीं सोचते, धाम बनाने का नहीं सोचते, हम अपनी ज़िंदगी में कुछ पाने का नहीं सोचते, हमारा ध्येय है सिर्फ सनातन, जो हम एक सिंबल है हमारा, जिसको लेकर के जाए। तो हम उनको कहते हैं कि ठीक है तुम ये करो, उस करने के बहाने रोज़ 10 मिनट उसको देते हैं, बाकी 18 घंटे जो हमारी गुरु कृपा है उस गुरु कृपा को इन लोगों में बांट देते हैं। बाहर में गया ये भी खुश और हमारा काम भी हो रहा है।
तो विदेश भी बुलाया आपको?
अंग्रेजों के पास गए थे, ठटरी बांध रहे,
हम्म। <laughs>
अभी फिर से जा रहे हैं, हम्म, यूके फिर से तीसरी बार, हम्म, फिर मॉरिशस, फिर नेपाल, 3 जगह कथाएं हैं, जा रहे हैं।
हम्म। अभी कहाँ? अच्छा। हम्म।
अमेरिका वाले भी बुला रहे हैं, सब जगह जगह बुला रहे हैं, जहाँ जहाँ बुलाएंगे जाएंगे, क्या दिक्कत है।
वहां अच्छा लगता है।
विदेश की दृष्टि पूरी दुनिया, जो हमने वहां जाके ऑब्जर्व किया, विदेश की दृष्टि पूरी दुनिया पर व्यापार की नज़र होती है, भारत के लोगों की दृष्टि पूरी दुनिया पर परिवार की दृष्टि होती है। और हमें अनुबंध पसंद नहीं,
हम्म।
कोई वो कॉन्टैक्ट कहते, क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्ट, वो बिल्कुल भी पसंद नहीं।
कॉन्ट्रैक्ट।
अनुबंध हमें बिल्कुल, हम बहुत स्वच्छंद आदमी हैं, स्वतंत्र आदमी हैं, हम किसी भी प्रकार के अनुबंध में नहीं रह पाते, मनमौजी आदमी हैं, जो मन में है सो।
प्लेन में पहली बार कब चढ़े?
प्लेन में पहली बार हेलीकॉप्टर पे चढ़े थे, चाका से केदारनाथ गए थे। एक चाका, चापा या चाका जगह, चापा, चापा जगह है, वहाँ से भगवान केदारनाथ के दर्शन करने।
हम्म।
हमारे एक प्रिय हैं जोशी जी, उन्होंने उसकी टिकट दी थी। अपने राम जी तो हमेशा दूसरों पे चलते हैं, उन्होंने टिकट दी थी, उस पर पहली बार हेलीकॉप्टर।
हम्म।
फिर खजुराहो से बनारस पहली बार हवाई जहाज पे, चील गाड़ी, उसका नाम हमने बुंदेलखंडी दिया, चील गाड़ी।
अच्छा।
हवाई जहाज को हम कहते हैं चील गाड़ी, चील गाड़ी पे चले।
तो उसमें भी हनुमान जी साथ में?
हाँ, लेकिन हम हनुमान जी से प्रार्थना कर लेते हैं बैठने के पहले कि आप मत आना कहीं, अगर बैठ गए और नीचे आ गए। <laughs> हम कहते थे इसलिए हम हम कहते थे वहीं उतर के मिलना, अभी हम जा रहे।
फिल्में वगैरह देखते हैं आप?
ला ऐसी ही कभी नहीं, इतना समय नहीं, अठारह उन्नीस घंटे सेवा में रहना, सोने को तो टाइम नहीं मिलता, गाड़ी में सोते हैं, कभी गाड़ियों में सोना, कभी कल तो सोफा पे ही जिसके यहाँ गए थे वो बढ़िया स्वागत कर रहा था, आरती कर रहा था, और दो मिनट के लिए हम टुम हो गए, कब तीस मिनट हो गए पता ही नहीं लगा, सब बैठे रहे, जब सबने जयकारा लगाए तब फिर नींद खुली, तो सोने का तो ऐसे कुछ नहीं।
हम्म
लेकिन दाक कश्मीर फिल्म फाइल्स हमने देखी।
कश्मीर फाइल्स।
देखो जो है हम साफ बता देते हैं, ये हमारे जीवन का एक सिद्धांत है, छोटी बुरी अच्छी बात है, हमें बोलने से कोई डर नहीं लगता, जो है सो है भाई, आप करोगे क्या, जानोगे ही तो, लो जान लो, पहले ही खुली किताब। एक सज्जन, एक महात्मा बोले, बोले हमें कोई हरा नहीं सकता। हमने कहा वाह क्यों नहीं हरा सकता? बोले हम पहले ही हारे हैं, आप कौन हराए? <laughs>
तो और फिर फिल्म में एक्टर वैक्टर कौन पसंद पसंदीदा आपका? कोई नहीं? कोई हीरोइन?
अरे भगवान,
तो आपने तो कहा आपने संन्यास नहीं लिया है तो
रानी लक्ष्मीबाई।
अच्छा, वो तो ऐतिहासिक है।
<laughs>
ये अभी आजकल चल रहा है uniform civil code,
UCC, समान नागरिक कानून संहिता, सही है, होना चाहिए, जरूरी है।
UCC, हाँ, होना चाहिए,
एक जब एक देश है तुम्हारे लिए अलग लॉ क्यों? और भाई इसमें बुराई क्या है? तुम्हारे ऊपर अत्याचार जो हमारे साथ होगा वो तुम्हारे साथ होगा, ये होना भी चाहिए, क्या बुराई है?
हम्म
अच्छा यही तो हिंदू राष्ट्र की कल्पना है।
वही कहते हैं उस ओवैसी साहब की ये हिंदू कानून ही हम पे लगा देंगे इस इस बहाने।
अरे यार तो वो खुद अपने पूर्वजों को देख लें साहब, सब हिंदू ही तो हैं।
आप धर्म परिवर्तन के खिलाफ कहते हैं, लेकिन आप जो करा रहे हैं वो धर्म परिवर्तन नहीं है। आप भी तो वो घर
घर वापसी है।
बदलवा तो रहे हैं ना धर्म, बदलवा तो रहे हैं।
हाँ? नहीं नहीं नहीं, बदल लेते हम, उनको बुला लेते।
अच्छा,
हम नहीं बदल। धर्म परिवर्तन कहलाता है लोभ देकर के कन्वर्जन जिसे कहते हैं, उसकी परिभाषा है लोभ देकर के, लालच देकर के, संविधान कहता है, हम नहीं कहते, लोभ देकर, लालच देकर के, डरा धमका करके किसी भी व्यक्ति के मजहब, पंथ एवं इसके साथ छेड़खानी करके धोखे के साथ अपने मजहब में ले आना धर्म परिवर्तन है। लेकिन साहर्ष कोई सनातन की चमत्कारों को, bageshwar dham के चमत्कारों को, bageshwar dham की महिमा को देखकर, प्रभु श्री राम के आदर्श और चरित्र निर्माण को देखकर साहर्ष कोई आ जाता। हमारे यहाँ से तो बांग्लादेश से भी एक बच्ची आई, उसने भी सुना, लेकिन हमने ये नहीं कहा कि तुम अपना धर्म छोड़ दो, हमने ये कहा कि तुम राम को आदर्श मानो, और आज भी जुड़ी, और वो दूसरे मजहब की। और ऐसे कम से कम नहीं, आपकी टीवी पे हम बता रहे हैं, कम से कम नहीं डेढ़ सौ है जिनके, जिनको हमने घर धर्म नहीं बदलवाया, हमने कहा आप बने रहो लेकिन राम को आदर्श मानो। तो हमारा हमारा ध्येय कन्वर्जन नहीं है, घर वापसी।
तो फिर ये सनातन राष्ट्र और हिंदू राष्ट्र में फर्क क्या है?
हम्म? दोनों पर्यायवाची हैं।
सनातन राष्ट्र
हिंदू राष्ट्र से कंट्रोवर्सी ज़्यादा करते हैं, उन्हें लगता है कि हम पर थोप रहे हैं। सनातन का मतलब सबको
मतलब थोपना नहीं है। आप कह रहे हैं कि धर्म ना बदलें, धर्म नहीं, धर्म बदलवाना नहीं है।
थोपना नहीं, हमें धर्म नहीं बदलना, हमें बदलना ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हम उनके जैसे अगर कुत्ता को, एक सज्जन को कुत्ता ने काट लिया, वो हमारे पास आया, <clears throat> बोले क्या करें, हमने कहा देखो भाई जवाब देना है तो तुम कुत्ता को काटो, लेकिन नियम ये नहीं कहता है। अगर आपको कुत्ता ने काटा और आपने कुत्ता को काट लिया तो क्या हुआ भाई, कुत्ता ने काटा, इंजेक्शन लगवाओ, घर पड़ो, सिद्धांत ये कहता है। इसी प्रकार अगर वो गलती कर रहे हैं तो वो हम थोड़ी करें, हमारा ये ध्येय नहीं है, वो ऐसा कर रहे हैं, हमारा ध्येय दूसरा है, उन्हें भारत में रहना चाहिए। हाँ, जिनको दिक्कत है, जिन्हें राम की यात्रा पर पत्थर फेंकना हो, जिनको लव जिहाद के लिए पैसा खर्च करना हो, जिनको धीरेन्द्र कृष्ण के, धीरेन्द्र कृष्ण जैसे लोगों को, इसमें लाखों लोग हैं भारत में जो सनातन के लिए काम कर रहे हैं, उनके प्रति षड्यंत्र करके उनको मारना हो, जिनको पालघर के संतों से दिक्कत हो, जिन्हें साधुओं से दिक्कत हो, ऐसे लोगों के लिए ये हिंदू राष्ट्र, सनातन राष्ट्र आवश्यक है। ऐसे लोगों को भारत में रहने का अधिकार नहीं।
आपने लव जिहाद की बात की, वो लोग कहते हैं पर है तो वो प्रेम से हो रहा ना, प्रेम ही तो है।
हाँ, प्रेम है, लेकिन प्रेम प्रायोजित नहीं होता है। प्रेम में प्रेमिका को मारा नहीं जाता, प्रेम में 35 और 33 टुकड़े नहीं किए जाते। अगर प्रेम है, अपने बच्चे को काट दे, इसमें प्रेमिका के ही 33 टुकड़े क्यों? ये प्रेम है कि नफरत? लेकिन आप लोग अगर कह रहे हैं तो हमें मानना पड़ेगा।
आपको प्रेम नहीं होता?
माँ से प्रेम हुआ हमें, अपने गुरुदेव से हमें प्रेम हुआ, और हमको सच बता दें प्रेम नहीं होता है, क्योंकि व्यक्ति दो जगह से बोलता है, यहाँ से और यहाँ से। आगे के लोग हमारे पास वो वाईफाई सिग्नल है, वो झूठ बोलता है, हम पकड़ लेते हैं, इसलिए हमें घृणा बहुत जल्दी हो जाती है, इसलिए स्नेह बहुत कम होता है। हम तो एक दिन हंस रहे थे अपनी माँ के साथ में, हमारी माँ चर्चा कर रही थी कि ऐसी होती है माँ, अभी बहुत दिन बाद मिले थे माँ को, माँ बोली कि बेटा बहुत दिन हो गया बातें बनाते बनाते, अब शादी करनी है। हम कहा माँ टिकेगा कौन? बोले मतलब? हमने कहा उसे झूठ बोलना है, हमें पर्चा पकड़ा देना है। अब बताओ कौन टिकेगा? तो माँ बहुत हंसी। तो हमको स्नेह कम होता है।
कोई मिल जाए ऐसा जो सच बोले।
ढूंढिए आप।
पर ऐसा कोई ब्रह्मचर्य का प्रण नहीं लिया आपने।
नहीं, साधु हम कोई साधु नहीं है। देखो साधु आ, जो है सो है। हम सनातन को और अपने आराध्य को धोखा नहीं दे सकते। आप झूठ बोलकर टीवी पर बहुत साफ पवित्र बनकर ऑडियंस को आप धोखा दे सकते हो, ईश्वर को नहीं। और हम अपने गुरु को बहुत मानते हैं, हम अपने गुरुदेव को धोखा नहीं दे सकते। जो है, हम कोई साधु नहीं है, हम कोई सन्यासी नहीं। और गृहस्थ में दिक्कत क्या, भगवान राम भी तो गृहस्थी है।
हम्म।
भगवान आते कहाँ? गृहस्थी में। भगवान राम भी तो दशरथ दशरथ महाराज जी वो गृहस्थी, भगवान राम भी गृहस्थी, भगवान कृष्ण भी गृहस्थ। कितने ऋषि गृहस्थी नहीं हुए, कितने ऋषियों की लाइन जो गृहस्थी नहीं है, वशिष्ठ ऋषि सब गृहस्थी। तो हमें लगता है कि गृहस्थ जीवन उत्तम है और लेना चाहिए।
आपके पास इतने इतने ये जो नेता लोग आते हैं, हर पार्टी के आते हैं, वैसे लोग कहते हैं कि आप बीजेपी की तरफ ज्यादा हैं, ऐसा नहीं है?
नहीं, सब हमारे हैं। और अभी हम हर पार्टी के लोग हमारे पास आते हैं, सभी पार्टियों को खूब साधुवाद है, सबको सद्बुद्धि मिले, वो हमारे पास आते हैं, हम उनके कल्याण के लिए प्रार्थना करते हैं और वो जो अर्जी लगाते हैं बालाजी उसको पूर्ण करते हैं। और अगर ऐसा कोई जोड़ता है तो ये उसकी सठता है, सब पार्टी के लोग। और अभी तो हम कथा जो मध्य प्रदेश में करने जा रहे हैं, और हमारे bageshwar dham की बहुत ही प्रिय, वो तो धाम पे भी दर्शन करने कथा मांगने कमलनाथ जी, वो तो कांग्रेस के, हमें तो सब समान है, हमें कोई हमें किससे कोई मतलब नहीं, साधु को इससे मतलब होना भी नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। कोई जीते,
कोई भी जीते, भगवान सद्बुद्धि सबको दे और प्रदेश का और राष्ट्र का कोई उत्थान करे, वो कोई भी हो, हमें सब स्वीकार।
आप आप, आप अपने जो लोग आते हैं आपके धाम में या जो आपसे मिलने, उनको कुछ ना बोलेंगे कि इधर वोट दो उधर वोट दो।
कभी नहीं, सपने में हम क्यों कहेंगे, वो तो स्वतंत्र। हमारे bageshwar dham के जितने भी पागल हैं देश विदेश के, स्वतंत्र हैं हमसे, हमारी उन पर कोई परतंत्रता नहीं। हमको मानने, हमारे धाम बालाजी को मानने वालों को कोई पर, एक ही परतंत्रता है, केवल भक्ति और आत्मसुख, और कोई परतंत्रता नहीं, स्वतंत्रता है। जहां वोट करो दबाओ, जहां तुम्हारा मन किए जियो, जो तुम्हें काम करना है करो, बस किसी का दिल ना दुखे और सनातन की बात मत भूलना और उस ईश्वर को धन्यवाद देना मत भूलना।
कोई आपको लगता है पार्टी या नेता जो सनातन के खिलाफ जा रहा है आपकी नजर में?
कह नहीं सकते, जा तो बहुत में कह देंगे कल ही बोरिया बिस्तर बंध जाएगा। तो अभी मौका है, समय आएगा अपना भी।
हम्म।
<laughs>
आप जब कह रहे समय आएगा तो ऐसा लग रहा है आपके पास
सनातनी हिंदू जब इकट्ठे हो जाएंगे वो खुद बोलेंगे, वो जवाब देंगे।
हम्म।
इस भारत में रहना होगा तो सीताराम कहना होगा।
ये ऐसा लग रहा है जैसे आपने इलेक्शन की पर्ची खोल रखी है, आपको पता है कौन जीतने वाला है।
बिल्कुल भी नहीं, नहीं ऐसा भी नहीं करते, ऐसा भी नहीं हम करते।
हम्म, नहीं पता।
हमने कहा ना, कोई आता है प्रार्थना करता तब हमें जवाब मिलता, ऐसे सहज बस हम लगाते भी नहीं।
अच्छा, हम प्रार्थना कर रहे हैं, बताइए कौन जीतेगा इलेक्शन।
चलो ये जूता वूता उतार के bageshwar dham चलो। बढ़िया नारियल बांधना, इक्कीस परिक्रमा लगाना, पांच पाठ हनुमान चालीसा के करना, फिर लाइन से नंबर से आ जाना आप अंदर, हम बता देंगे, ना बताएं तो हमारा नाम मिटा देना।
तो कोई कोई ओपिनियन पोल, कोई सर्वे की जरूरत नहीं है, सब पता चल जाएगा।
देखो ये संकेत में पता है, ऐसा नहीं है।
अच्छा,
शक्तियां जो देंगी संकेत देती हैं, संकेतात्मक। कर्म आगे चलता, भाग्य पीछे चलता। जैसा कर्म करोगे वैसा भाग्य लिखेगा। वर्तमान परिस्थिति को दृष्टिकोण रखते हुए शक्तियों का जो, देखो शक्तियों की जो दृष्टि होती है वो होती है ड्रॉन आई, ऊपर की आइस। हम लोग देख पाते हैं अपने लेवल का, और शक्तियां देखती हैं ऊपर से, तो उन्हें अगल बगल भी दिखाई देता है कि बगल में किसका मकान है, कहाँ नदी है, कहाँ ये एक्सीडेंट हो सकता है इसका, कहाँ पर ये सफलता पा सकता है और रास्ता कहाँ भटक सकता है। तो वो उस दृष्टि से लिखवाती हैं, वो उस पर जो चलता है। तो ओपिनियन पोल की भी ज़रूरत है, देश में कानून की भी ज़रूरत है, पुलिस की भी ज़रूरत है। ऐसा कुछ होता तो थाने बंद करवा करके हम ही अपने थाने ना खोलते। तो सब कुछ जरूरी। ये तब के लिए है जब हर जगह से हाथ खड़े हो जाएं, तब आप फिर अध्यात्म की ओर, हमारी जो अदृश्य साधना है उस साधना के बालाजी के पास आइए और समाधान पाइए। अब एक व्यक्ति हमारे पास है, बोले चाबी गुम गई, ये कोई बेहूदी बात है? अब हनुमान जी तुम्हारी चाबी ढूंढेंगे? हनुमान जी को सिर्फ इतना ही काम बचा है कि चाबी ढूंढे कि किस कोने में डली यार। इन सबके लिए परेशान भी नहीं करना चाहिए, बहुत बड़ा विषय हो, तब शक्ति इसके लिए है। अब वो इतने फ्री भी नहीं, समझ गया? तो ओपिनियन पोल से अगर काम चले तो चला लेना, जब ना चले तो दरवाजे ट्वेंटी फोर सेवन हावर्स खुले हुए, चले आइए।
तो अंत में शास्त्री जी, क्या जब आप अब तो आप इतनी जगह चले गए, इतने लोगों से मिल लिए, इतने लोगों को देखते हैं रोज, दुख किस चीज को देख के होता है?
जब कोई हमारे तथ्य को, फैक्ट को जाने बिना और गलत प्रचार कर देता तब हमें दुख होता है। जब कोई रामचरित मानस को पढ़े और समझे बिना उस पर टिप्पणी कर देता है, बहुत दुख होता है। जब कोई हमारे सनातन को समझे बिना सनातन को पाखंड और अंधविश्वास कह देता है, तब बहुत दुख होता है। जब कोई हमें निजी जीवन में समझे बिना हमको औरों से तौल और तुलना कर देता है, बहुत दुख होता है। लेकिन उनका समय है, बोलने दो।
अपना आएगा।
आपने आपने दूसरे धर्मों के ग्रंथ पढ़े हैं?
बिल्कुल भी नहीं, जरूरत ही नहीं।
तो आपने भी तो नहीं समझा ना।
लेकिन पढ़े नहीं है, लेकिन हमने समझा है, जो पढ़े लिखे हैं उनसे, जिन्होंने पढ़े हैं उनके साथ बैठकर हमने वार्तालाप किया है और उनसे पूछा है, बिना फैक्ट के बात नहीं की। हमने पहले फैक्ट समझा कि आपके मजहब की पुस्तक में क्या है, आपके मजहब की पुस्तक में क्या है, और ऐसे नहीं उसके जो धर्म गुरु हैं उनसे ही। तो पढ़ना और सुनना, धर्मगुरु से शिक्षा लेना, दोनों समान है। तो हम शिक्षा पे ज़्यादा भरोसा करते हैं, क्योंकि जो धर्मगुरु जिस मजहब का होता है उस मजहब के आचार्य को अपनी बात लपेटने का मौका होता है, और जिससे उसको क्या हर्ट करेगा ये वो बोलेगा हमसे, तो हम उस चीज़ को दृष्टिकोण रखते हैं।
तो सारे धर्म हैं तो ईश्वर के लिए ना, फिर
परमात्मा के लिए है, लेकिन सारे धर्म ईश्वर के लिए है। हमने ये कभी कहा नहीं कि ईश्वर के लिए नहीं है, पर आपका धर्म तो सिर्फ सनातन है, बाकी तो मजहब है। लेकिन इसका मतलब ये भी तो नहीं है कि आप जो है जीव हिंसा करो। इसका मतलब ये भी तो नहीं है कि आपका ईश्वर ये कहता हो कि केवल हम ये हमारे लोग ही अच्छे हैं, बाकी सब काफिर हैं। इसका मतलब ये भी तो नहीं है कि केवल अपनी बहन बेटियों की सुरक्षा करो, बाकी को जो है लव जिहाद में पकड़ करके उनको मारो। इसका मतलब ये भी तो नहीं है केवल अपना ग्रंथ पवित्र है, बाकी सबको जलवाने का षड्यंत्र करो। तो धर्म सनातन है, हम इन लोगों को
पंडित जी, उम्मीद की अब जो बात हुई है और यहाँ जो बात हुई है वो ऐसी नहीं हुई जिससे आपको दुख पहुंचाओ या आपके।
बिल्कुल भी नहीं। आज हमें बहुत मज़ा आया, आपका स्वभाव और आपके प्रश्न करने के एक तरीका। हमको अभी तक इंटरव्यू में एक नई यूनिक इंटरव्यू थोड़ा सा लगा डिफरेंट, कि जिन्होंने आ, मीडिया लाइन के साथ साथ एक आ, जो होता ना बहुत अच्छे तरीके से भावना। वैसे अब आजकल हम सुधर गए
अच्छा, हाँ, ये मैं मैं शुरू से पूछना चाह रहा था, आप सुधर, ये आप बदल गए हैं, आप बदल गए हैं, ऐसे बदल क्यों गए आप?
है? हाँ, हम बदल नहीं गए ना, हमें लग रहा था कि हमारी वाणी कर्कश हो रही है।
अच्छा,
तो हमने आपस में गुरुजी से भी चर्चा की, तो गुरुजी बोले हाँ थोड़ी तो कर्कश हो रही है। तो हम अपने लोगों को दुख ना पहुंचाए। हम कई बार ना अपने लोगों की ठटरी बात देते थे, उसको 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 अपने लोगों को दुख ना हो जाए।
थोड़ा कंट्रोल कर लिया आप।
नहीं, अपने यहाँ पर कंट्रोल तो नहीं है, विस्फोट आदमी है। दूसरा तो अभी भी आ जाए, छोड़ेंगे नहीं जिंदगी भर, जब तक प्राण रहेंगे तब तक तो वो वही एटम बम है, छोड़ेंगे। बा, बात करेंगे फैक्ट की। आप लड़ो ना, तर्क से बात करो, तर्क से। और कोई अगर कुश्ती लड़ेगा तो ठीक है, दो चार पे हम बॉडी बिल्डर रखें, फैक्ट की बात करें। और है हमारे सनातन में फैक्ट है, हमारे सनातन में फैक्ट है, रामचरित मानस में तर्क है, तो हम तर्क दे रहे हैं, आप हमारा जवाब दो, सीधी सी बात है। या हमसे लो, सुनने की दम हो सो लो, और बाकी इतने से बच जाएंगे सो पर्चा लो।
इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसके करिया कांड ना हो।
हम्म।
इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसके अब आप ही हो, आपके भी करिया कांड होंगे।
हाँ होंगे ना। इत, इतने वक्त से इसलिए तो आपसे बोला नहीं कि मेरी पर्ची निकालिए।
हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ यहाँ जुड़ने के लिए। बाबा bageshwar dham के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री न्यूज़18 इंडिया पर लाइव एक्सक्लूसिव। देखते रहिए आप न्यूज़18 इंडिया।